संजे की कहानी आप खुद सुन लेंगे उनसे, इतना ही मैं कहूंगा कि मैं देड़ साल पहले मिला, कब दो साल हो गए, दो साल पहले संजे इस दुनिया में घुसके पीछे पड़ा कि कहीं न कहीं कोई मदद करने माले मिल जाए और मुझे शायद 20 बार वों के आओ उसने स्टॉरी ये खुद ही बता देगा, लेकिन इतना ही कहूंगा कि संजे की गाओं में अभी शंकर और मैं गए थे लगबग एक महीना पहले, तो वो नरेगा का एक बहुत ही जबर्दस बहुत लंबा कानी है, तो मैं उसको पूरा नहीं बता सकता हूं, लेकिन लगबग 50-60 गाओं होंगे, जो इससे जुड़े हुए हैं, रोज गाओं के लोग आ रहे हैं, ट्रैक्टर में भरके ये चीजों को, टेकनोलोजी इतना नहीं, लेकिन नरेगा में अपना हक पाने के लिए और संगठन बनाने के लिए दूर दूर गाओं से आ रहे हैं, और उनमें से 80-90 प्रतिशत महिला हैं, मैं इतना ये कहना चाहता हूं कि उनका पूरा संगठन लाजली महिला हैं, ये एक समझ बनाने के लिए, क्योंकि टेकनोलोजी एक जरूर जरिया बना, लेकिन अन्त में बहाँ एक स्ट्रगल, इवन नरेगा रहे हैं, वेरेगा, वेरेगा, वेरेगा पूरा नाम सिंजे सानी है, अब ही हम जारता है टेकनोलोजी तो बात कर रहे हैं, तब रादा घंता से हम सून भी रहते हैं कि टेकनोलोजी, टेकनोलोजी, जितना दूर था मैं टेकनोलोजी से, आज मैं उतना ही नजदीक में आ चुका हूं, मैं बहुत ही दूर था, क्यों से जिन्द की जी रहे थे को कि रोज 607 रुपे साम तक कमा के आ जाते थे और घर पे अपना भी वच्छे के साथ दिल्ली में अराम से रहते भी थे पट उसी के दर्मियां जैसे हर एक पर देशी अपने गौव जाता है गूमने के लिए और हम भी जाते रहें बीच-बीच में तो धाई सल पहले तीन सल हो गया मुटबोटी तीन सल पहले मैं इसी तरह घर जाके अपने गौव में घुम रहाता रोड पे ऐसा ही तो कुछ-कुछ मज़़ूर बाचीत आपस में करते थे कि हमारा तो पैसा नहीं मिल रहा है और हमें काम नहीं मिल रहा है बर हमें समझ भी बिजलिका और ठीक उसी के सामने एक साइवर कैव भी है और हाल फिलाली में खुका सेट किया था दो-तीन मेना पहले और उचके बाद चला गया था लेकिन मेरे अंदर यह चीज जरूर थी मैं पढ़ाई नहीं किया ज्यादा मैं केवल साथ में कलास तक पढ़ा हूं और इं एक दिन में अचानक मेरे दिमाग में आया बाद वो नरेगा का याद गउं का मजदूर का तो मेरा पास काम नहीं था जिन दुकान पर बैठे थे आराम से तो दिमाग गया हुमारा वहां चले गए सबर कैप किया हाँ और आज भी जनकपुरी में है वहाँ पर दुकान है व कुछ नहीं कर रहा तो मैं चुप-चाप खरा रहा हुआ वहां पर जो कुछ लोग सेवर कैप थे तो किस्टमर लोग कंपूटर बैठे थे तो उनको मैं देखता था लगा था और वह सबसे नीचे चो गोल चकरी गूगल का होता है उस पर वह किलिक मालते थे और थोड़े में वह एक बॉक्स बनता था और उसमें कुछ टैप करते थे यह मैं जरूर देखता था तो थोड़े 10-15 मिनिट भी वह खड़े हो गये वहां से उठ गये और उठने के बाद मैं वहां पर बैठा जैसी बैठा सर्दार जी एकदम गुस्सा हो गया मेरे पर क्योंको पता था को सिमय प्कुल रहे तो मैं देखता था नहीं चुदर उनिघी सम políticas पसिरोंव कर दोल्टार दोनां टरप वह गो पल चक्री बॉक्स बन गए उसमें और वो जैसी बॉक्स बना शाहिए नाम पढ़सकता था इंगलीज में जैसे TH निए किया इKY मेरा उसके उसके इंदर भी विद्ध मारबर करता था दाइफ उसके मारलत कितो थो दिर में पूरा इंग्लीस इंग्लीस पूरे डेक्स्टॉप पे आगे एक दम से अब मेरे समझते बाहर की बात थी और जैसी डेक्स्टॉप पे लाइट आई कुछ-कुछ लिखा हुआ पिछे से सरदार जी चिलाने लगे यह वूट-वूट-वूट-वूट-वूट- ऐसे सरे आएamm ताफ्सन था जो वहां पर एक लीडिस्टिक करने मह आने लगा था यह मैस का रिपूर्ट उससे युचे पिर में मुझआफ़र्पूर्बू channel मेरे सकीलें है और पहला नाम जैसे आप देख रहे तो उसमें मेहंन यदिंदा नाम यृत के drought पे तो देखा जैसे लग रहा था कि मैं अपने दिली में अपने अपने गोहों में बैठाओं पूरे घर के आसपास के नाम, मेरे प्रोसियों का नाम, सब का नाम मैं उनको प्रींट निकाला उनको, शारे 400 रुपे का मुझे ध्यान है शारे 400 रुपे का बिल बना पर उस समय सरदार जी खुब खुस हुए थे निकाल के हम घर आया और हम पूरी रात उसको पढ़ते रहे कि है क्या यह हमें समझ में नहीं आ रहा था फिर अगले दिन मैं सुबह चला गया वहां सुबह जाके नो बजे दुकान खुलती थी मैं आठ बजी पहले से खरा था कि जैसी खुलेगा मैं पहले बैठ जाओंगा उ तो कोई बटन दवा मेरे से वह आज तक मैं ख्याल कर रहा हूं मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि कौन से ऐसे बटन दवा मेरे से जो उस पे एक नंबर लिखा मोबाइल का निकला मुझे जो नंबर वाटर पोर्टर के लिए संपर करें ऐसे कुछ लिखा हुआ था वो नंबर और वो नंबर था राजस्तान एक राजीत शर्मा का उनको नंबर लेके और मैं उनको फोन किया कि में पास कुछ कागज आए है और आपके इसकर लिखा हुआ था वाटर पोर्टर नेरेगह से संबंदी संपर करें तो नेरेगह का कागज लिखा हुआ है उपर वो करा मैंborg तो राजस्तान में मेरे से आप ज्यादा मदद नहीं ले सकते को कि मैं तो उल्टा उद्र से कैसे आऊंगा मैं आपको एक नंबर देता हूं उससे आप संपर करो वो नंबर दिया तो वो नंबर निखिल जी का मिला मुझे निखिल जी को तो जम निखिल जी को फोन किया मैं पहली बार तो करें मैं ट्रेन में हूँ आप एक सब्ता बात करना मैं बाहर जा रहा हूं तो चुप चब्रक दिया उनको फोन करके फिर एक सब्ता और बात किया फोन तो करें मैं अभी मीटिंग में हूँ आप अगले दो-तिन दिन में करना तो ऐसे चार-पांच बार लगातार में एक महिना तक इनको ट्राई मारा और बात नहीं हुई हमारी मैं वापस फिर उसी आदमी को फोन किया और रजीब सर्मा को मैंने का यार यह कैसा आदमी का नंबर दे दिया मुझे यहीं कभी तो उठा नियुकी तो कभी उठा रहे तो कह रहे लागे मैं दिल्ली में हो तक बहुए मीटिंग में हो ट्रेम माई बहुत गुम गुम के बोल रहे हैं कि दूसरा नंबर दो आप मुझे उसने एक और नंबर दिया वो महमद अफजल जी का दिया वो महाराष्ट के थे उनको मैं फोन किया वो भी फिर चे कह रहे हैं मैं तो महाराष्ट में पोस्टिंग हूँ मैं आपको इसमें का मदद कर सकता हूं आ अब मैं परसान हो गया मैं थक के इनका फोन भी करना बंद कर दिया 15 दिन तो मैं का आप अराम से एक महीने बात फोन करें जब चाओका करेंगे मैं वो सारा कागज उठा के गौँच लगया अपना गरवालों को बोला कि मैं आरहो गौँच से घूम करके मुझे दिमाग में न आकातार घूम रहा था में वो सारा कागज उठागा अपने गांग कर गांग में डो ने लगा घूमने लगा जब शूम अजीम ऊबहुपाष में नि वह वहां का वो ऊक़िए तू बिकार कर रहे हैं तूब गलत काम चरह हो तूम नहीं पता ही क्या है तुम ये कागज रखदो घरमे तूम अच्छा-खासा क कमा रहे हो दिल्ी कम हो जाके वहादशा से तूम इसब mines पड़ो मैं ठीक है मैं नहीं पढ़ता हूं मैं अपना इधर घूम रहा हूं तो थोड़ा दिर बरबाद करने इतना जादा गुस्ता कोची होने लगा हमारे उससे पुरा मुझे बहुत ही भेंकर तरह से बेश्टी करने लगा क्योंकि उसमें सारा मस्टरोल था वो मस्दूर का पैमें आजब भी नहीं बनाया था और हमारे घर वालो को भी इतना यह नहीं था कि वह समझे कि है क्या यह उन्होंने बहुत ही रिक्वेस्ट कि हम सी आप घर दिली चले जाओ दिली चले जाओ तो वो वापस में वापस आई गया दिली में पहसा दिन के अंदर-अंदर ही यहां आके फोर मैं काम पे चला गया, काम MODE चानaking एक दिन उनको फोन 네 console किया निखिल और इनसे मिला में जाके उस सारा कहानी बताया कि ऐसे से कागज है मर पास और मैं गाउं में भी गया वहाँ पे बहुत मुख्या मेरे बिगर रहा है मैं करूख से क्या करूँ हमारी पर्चे ही उसके बाद इन्होंने पटना में उसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी संतोसमेतु थ यहीं से जांच इसके साथ चले जवाब मैं का भेज दो मुझे इतना नहीं पता था कि वहां जांच होगी तो मार्पीटाई भी होगी क्या या कुछ होगा क्या मुझे इसका एडिया नहीं था और मैं खुछ हो गया कि जांच होगा अची बात है तो करनी आप ऐसे करो कुछना है वह लोग पढ़ सके वह दिवाल पे आप लिखवा हो तो मैं साम तक घर पहुंचा मैं देख रहा हूं दोपर में ही वहां पर वाल पेंटिंग हो रहा है दोपर में पेंट से कर रहा जा रहा चंतोश मैं तुसी टैम इमिजिटली अडर दिये जिला करा रहे थे अब जैसे घर पे गया तो उतनी कपड़ा भी चेंज नहीं किया होगा कि हमारे मुख्या आगे हमारा खरा हो गया दरबाजी पे और फिर से तूँ आ गया दुबारा मैं नेका मैं क्या कर सकता मैं कुछ कर रहा हूं आपको मैं आया हूं यहां गूमने के लिए में आरगा हो और हो सकता है यह अपने लालच में हमें भरखा रहा होगा यहां गाहों में आकर के उल्टे सिदे कागज दिखा के इसलिए लोग मुझे पर कोई भिस्वास भी नहीं कर रहा था किसी को बताओ वो तो वो अलगी हमको कातार तो दिमा खराबे क्या हम काम किया है नहीं तू क कि अलगी हमारा लिए मोबाइल बहुत बड़ा काम हुआ कि मैं दीन में एक समय था कि मैं दो महीना तक इन से बात नहीं हो पाई थी लेकिन फरजी एक मजदूर एक गरीब के खाते में 50-50 जार रुपया वहां के सरपेंच और करमचारी मिलके खाये थे वो कागज मैंने इंटरनेट से निकाला था और वो मुझे तब पदा चला जब हमें काम मिला वहां काम करके पैसे मिले तब पदा चला के ये कागज वही था जो अ काम मिल गया मजदूर को काम मिला फिर उनको पैसा मिला तो पैसा मिला तो एक दम जैसे होता है कि कोई मजबूत हो जाता है एकता ऐसा बना हमारा ऐसा बना लोगों के अंदर एक विश्वास जगी कि नहीं यह अपने लिए नहीं आया था यह वाकई में हमारे लिए आया था क्योंकि हमें काम नहीं मिल रहा था आज हम 6 मेने के अंदर यहां पर 15,000 रुपे कमा लिए 12,000 रुपे कमा लिए मजदूर के अंदर इतना तगरा भी सभास हुआ और वो एक गाउं में हमने शुरू किया था अपने गाउं में रतनोली मेरा गाउं परता है और उसको देख देख के आस पास के गाउं करते करते अभी 1,500 गाउं हो चुके हैं पूरा 1,500 और एक जिला नहीं बलगी 5 जिला में ये बात चली गई और 5 जिला में लोग काम कर रहें अपने अपनी इलाके में सबसे ज़्यादा महिलाएं हैं उसके भी एक कारण है क्यों महिलाएं क्यों ज़्यादा है इस काम में वो थोड़ा सरकार के तरफ से भी है ये बात है कि हमें महका मिल गई अच्छा कि महिलाओं ज़्यादा साथ में आगई इसलिए मेला है जी जान से वो काम कर रही है और इसमें बहुत इक्चु कुछ लगबग मेला है पड़ी हुई नहीं एक दो पहला होगी पड़ी हुई ऐसे करके तो उनको टेकनोलीजी पे आज की डेट में इतना विश्वास हो चुका है बलाई वो नहीं जानते चलाना तो उनको इतना पता चल गए अच्छा तरह से कि कंपूटर और टेकनोलीजी में कुछ तो है क्योंकि मैं जब से वहां गया तो वहां पर बहुत तरह के लोग भी गए यहां से और हमारे समचार भी कुछ-कुछ इस तरह के बंते रहें तो लोगों को पता चल गया कि आज ज इसलिए MIS बना था कि हम घर बैटे सुचना ले सके बहुत हमारी कहाणियों वैसे तो बहुत लंबी है अगर पूरे सुनाए तो तो मैं बहुत सोट में बता रहा हूं तो टेकनोलीजी के और इससे ज़्यादा मजबूत करना चाहिए आज के डेट में चाहे वो मिटीक में क हर किसी के पास है और हमारे लिह भी है जिस Utah अज घर में इस्तेमाल करते हैं खूब सबहुत तो घर सकते हैं तो तो लेसे दोर पाएंगे और ऑपकूर्यों में हर में कैसे सब्सक्रार कि इसलिए अमने वहाँ पाएंग धूर में और वो phone सब जग़ेगा पहुं जाता है, सभी लोगों का, इसको हम जोड़े हुमें और हर घर में mobile है, इसलिए पहुंझ जाता है, और mobile नहीं होता तो फिर हम नहीं बुला पाते हैं, यह बहुत सारे चीज है, और हमें लगता है और मजबूत करना चाहिए technology को, जितना आसान ह हो सकते हैं ताकि उनको यह पता हो जाए अपने हग के बारे में मालूम हो सके और यह मुटा-मोड़ी बात है है दोज़ चीज़े मैं कहना चाहूंगा जो इस कहानी में आई नहीं है लेकिन वो काफी मैंज़फोन है एक व्यक्ति जिसने वो पहले वाली जाँच में सबसे पहले बयान दिये उसका नाम था रामतमाठ ठाकॉर उसने ये वाला रास्ता उसने बयान दिये थे क्योंकि उसको ब्रश्टाचार से बहुत नाराजगी थी और वहां का एक छोटा वकील था उस गाउंका और इसलिए उसने हिम्मत भी कर ली बयान देने के लिए वो संतोजमाठ थी वज़े पहले जाँच में और वो संजे से नाराज भी हुआ कि यार तुम क्या ये लोगों को काम दिला ब्रश्टाचार की बाद तो तुम पूरा करने ही गए हो मुझे तो वहां जोड़ा उसमें तो वह पीछे पड़ेगा अपने रास्ते और उसमें गया और वह विजलन्स में भी उसने दर्ज की मुजफरपूर में ही और उसके पांच महीने बाद अत्या की गई मार्च मार्च सरपंच मुख्या और उसके भाईयों ने दिन शाम को चार पांच बज़े गोजी से मार दिया तो यह सब चीजें यह आसान नहीं है बहुत कटिंग परिस्तिती में बहुत मतलब टेक्नॉलिजी एक चीज़ है ग्रास्ता खोला यूस्फुल है लेकिन अरेस नहीं हुआ है आज तक 8 साल हो गया है दिन दहाडे हत्या गोली से मारना पूरे ग्रूप निक मारा और बहुत प्रेशर डाला हम लोगों और हम लोगों के जितने इंफ्लूएंस है उतना यहां भी आरूना और मैं नीटीश कुमार से खुद मिले इस केस को लेके उनक से अवेड़ा इस और लिज दू नीटीश पाक्षव लिवार अवा लेके वेगए निटिव एड़ीं कि तो नेष्णाति है उनके जुट में उनके झालीश की लोगों इस .